हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Mughal Empire के बारे में, जो कि क्लास सेवेंथ हिस्ट्री का फोर्थ चैप्टर है। आप सभी ने इंडियन प्राइम मिनिस्टर को इंडिपेंडेंस डे पर रेड फोर्ट से स्पीच देते हुए देखा होगा। क्या आप जानते हैं कि ये रेड फोर्ट कभी मुग़लों का रेजिडेंस हुआ करता था, मतलब मुग़ल लोग वहाँ पर रहते थे। तो चलिए समझते हैं कि ये मुगल्स थे कौन। Who were Mughals? Mughals वंशज थे दो ग्रेट लीनिएजेस ऑफ रूलर्स के। लीनिएजेस क्या होता है? People who were in same family in past. तो वो दो ग्रेट फैमिलीज के वंशज थे। मदर की साइड से वो चंगेज़ खान को बिलोंग करते थे, चंगेज़ खान जो कि मंगोल रूलर थे और चाइना और सेंट्रल एशिया पर रूल करते थे। और फादर की साइड से वो बिलोंग करते थे तैमूर को, तैमूर जो कि रूलर थे ईरान, इराक और आजकल की टर्की के। लेकिन मुगल्स अपने आप को मुगल्स कहलाना या मंगोल्स कहलाना पसंद नहीं करते थे। उसका एक मुख्य कारण ये था कि चंगेज़ खान एक बहुत ही क्रूअल शासक था और उसने अपने समय में बहुत सारे लोगों का कत्ल करवाया था। तो मुगल्स इसलिए अपने आप को मुगल्स या मंगोल्स नहीं कहलाना पसंद करते थे। और इसका एक दूसरा कारण ये था कि उनका संबंध उज़्बेक से था, जो कि एक मंगोल कॉम्पिटिटर थे मुगल्स के। और दूसरी तरफ मुगल्स अपने आप को टेमराइड कहलाना पसंद करते थे, क्योंकि उनके ग्रेट एंसेस्टर्स ने दिल्ली के ऊपर कब्जा किया था 1398 में। तो इसलिए वो अपने आप को मंगोल्स नहीं कहलाना पसंद करते थे या मुगल्स कहलाना पसंद नहीं करते थे। चलिए जानते हैं कि किसने Mughal Empire की नींव रखी। Who was the founder of Mughal Empire? Babur Mughal Empire का फर्स्ट एम्परर था और उसी ने Mughal Empire की नींव डाली थी 1526 में। बाबर ने सुल्तान ऑफ दिल्ली इब्राहिम लोदी को, जो कि लास्ट रूलर थे दिल्ली सुल्तान सल्तनत के, इब्राहिम लोदी, उनको पानीपत के फर्स्ट बैटल में हराकर Mughal Empire की नींव डाली थी। बाबर फरगाना की गद्दी पर 1494 में बैठा, जबकि उसकी एज 12 इयर्स ही थी अपने फादर की डेथ के बाद। लेकिन उसको मंगोल इन्वेजन्स के कारण, मंगोल अटैक्स के कारण, जो कि किसने किया था, उज़्बेक्स ने। उज़्बेक्स एक मंगोल ट्राइब है जिसके कम अटैक्स की वजह से उसको अपनी गद्दी को छोड़कर जाना पड़ा और वो बहुत साल तक इधर से उधर घूमता रहा। लेकिन अंत में उसने काबुल के ऊपर कब्जा किया 1504 में।
चलिए जानते हैं बाकी के मुग़ल एम्परर्स के बारे में। सबसे पहले बाबर ने Mughal Empire की नींव डाली 1526 में और उसने चार साल तक इंडियन सब कॉन्टिनेंट पे राज किया 1530 तक। उसके बाद बाबर का बेटा हुमायूं गद्दी पर बैठा और उसने 1530 से लेकर 1540 तक इंडियन सब कॉन्टिनेंट पे राज्य किया और उसके बीच में 15 साल तक शेरशाह सूरी ने इंडियन सब कॉन्टिनेंट को रूल किया और उसके बाद बाबर ने फिर से इंडिया पे कब्ज़ा किया और 1555 से लेकर 1556 तक इंडियन सब कॉन्टिनेंट पर उसने रूल किया। उसके बाद अकबर ने Mughal Empire संभाला और उसने fifty fifty six fifteen fifty six से लेकर 1605 तक रूल किया। उसके बाद जहांगीर गद्दी पर बैठा और जहांगीर ने 1605 से लेकर 1627 तक Mughal Empire संभाला। उसके बाद शाहजहां गद्दी पर बैठा और शाहजहां ने 1627 से लेकर 1658 तक राज्य किया और औरंगज़ेब Mughal Empire का लास्ट माइटी एम्परर जाना जाता है, वो 1658 से लेकर 1707 तक उसने राज्य संभाला। चलिए समझते हैं Mughal tradition of succession के बारे में। मतलब कि एक एम्पायर एम्परर के बाद दूसरा कौन गद्दी पर बैठेगा, ये मुगल्स किस हिसाब से डिसाइड करते थे। Mughals did not believe in primogeniture. Mughals primogeniture में बिलीव नहीं करते थे। इसका क्या मीनिंग है कि जिसमें बड़े बेटे को गद्दी पर बैठने का हक मिलता है कि फादर की डेथ के बाद बड़ा बेटा ऑटोमेटिकली ही गद्दी पर बैठ जाता है, वो इसमें बिलीव नहीं करते थे। मुगल्स ट्रेडि बिलीव करते थे मुगल ऑटोमराइट कस्टम कोपार्सनरी में। वो क्या होता है, जहाँ पर फादर की इनहेरिटेंस सारे बेटों में इक्वली डिवाइड की जाती है तो उसको कोपार्सनरी कहते हैं, लेकिन एम्परर एक ही होता है। चलिए समझते हैं मुगल्स के रिलेशंस दूसरे रूलर्स के साथ कैसे थे। मुगल्स ने हर उस रूलर के ऊपर अटैक किया जो कि उनकी अथॉरिटी एक्सेप्ट नहीं कर रहा था या जो उनको अपना रूलर नहीं समझता था। लेकिन कहते हैं ना कि उगते सूरज को सब सलाम करते हैं। जैसे जैसे मुगल्स के पास पावर आती गई, सब लोग उनके साथ धीरे धीरे खुद ही जुड़ते चले गए। और इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है राजपूत। राजपूत ने अपनी बेटियों की शादियां मुग़ल फैमिलीज़ में की। अकबर की शादी हुई अम्बेर के राजपूत रूलर की बेटी के साथ, जो कि प्रिंसेस जोधाबाई थी, उनके साथ अकबर की शादी हुई। जहांगीर की शादी हुई राठौड़ प्रिंसेस से, जो कि उसके फादर किस कहाँ के रूलर थे, मारवाड़ के।
और इसके बदले में मुगल्स ने राजपूत्स को हाई पोजीशंस दी अपने दरबार में। मुग़ल कोर्ट में उन लोगों को, राजपूतों को हाई पोजीशंस हासिल हुई। लेकिन कुछ लोगों ने उनकी अथॉरिटी नहीं मानी। सिसोदिया राजपूत जो मारवाड़ के थे, उन लोगों ने भी बहुत टाइम तक मुगल्स की अथॉरिटी मानने से मना किया। पृथ्वीराज चौहान भी एक सिसोदिया राजपूत थे। एक बार लेकिन जब ये लोग हार गए, उसके बाद मुगल्स ने इनके साथ ऑनरेबली ट्रीट किया, उनका डिसरेस्पेक्ट नहीं किया। उनकी जो ज़मीनें उन्होंने कब्ज़ा की थी वो सब उनको वतन जागीर की तरह वापस कर दी, लेकिन इसके बदले में उन लोगों को रेगुलरली टैक्स देने थे और उनकी अथॉरिटी एक्सेप्ट करनी थी। तो मुगल्स ने एक बैलेंस बना कर रखा कि वो राजा को पहले हराते थे, लेकिन उसको उसके बाद उसको ह्यूमिलेट नहीं करते थे। तो जिस वजह से मुगल्स का राज्य बहुत ज़्यादा बढ़ा और बहुत सारे राजाओं ने और चीफ्टान्स ने उनकी अथॉरिटी एक्सेप्ट की। तो इतना बड़ा उनका राज्य था, तो उसको संभालना, कैसे उसका एडमिनिस्ट्रेशन चलाना है, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट काम था। तो मुगल्स ने कैसे अपना एडमिनिस्ट्रेशन चलाया, इसके बारे में आप समझते हैं। इसके अंदर हम तीन टॉपिक पढ़ेंगे, मनसबदार्स के बारे में जानेंगे, ज़मींदार्स और सूबेदार्स के बारे में जानेंगे। सबसे पहले जानते हैं कि Mansabdari System क्या था, कौन थे मनसबदार्स। तो उन सब लोगों ने जिन्होंने मुग़ल सर्विसेज ज्वाइन की, वो सब लोग मनसबदार कहलाते थे। मनसबदार उस एक व्यक्ति को कहते थे जिसके पास एक मनसब होता था। मनसब क्या होता था? मनसब मीन्स अ पोजीशन और रैंक। उसका कुछ रैंक होता था, उसकी कोई पोजीशन होती थी कोर्ट में। तो मनसबदार जो अपॉइंट किए थे मुगल्स ने, वो हर का हर कम्युनिटी से लिए थे लोगों को, चाहे वो टर्किश हों, ईरानी हों, अफ़गानी हों, राजपूत हों, मराठा हों, तो सब लोगों को उन्होंने मनसबदार की पोस्ट दी थी। मतलब सब इन सब लोगों ने मुग़ल सर्विसेज ज्वाइन की थी। Mansabdari System क्या था? ये एक ग्रेडिंग सिस्टम था जो कि मुगल्स ने तीन चीज़ों को फिक्स करने के लिए स्टार्ट किया था। रैंक, मनसबदार की रैंक क्या होगी, उसकी सैलरी क्या होगी और उसकी मिलिट्री रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या होगी। रैंक और सैलरी तो मनसबदार की डिटरमाइन करते थे वो लोग जात से। अब ज़ात क्या होता था? जितनी जिसकी ज़्यादा ज़ात होती थी उस नोबल की उतनी ही ज़्यादा पोजीशन होती थी, उतना ही ज़्यादा उसकी सैलरी होती थी। मतलब दरबार में उसका उतना ही ज़्यादा रुतबा होता था और उतनी ही ज़्यादा उसकी सैलरी होती थी। जिसका पाँच हज़ार ज़ात होता था नोबल का, उसकी पोजीशन ज़्यादा हाई होती थी बनस्पत के उसके जिसके पास हज़ार ज़ात होती थी।
अकबर के राज्य में 29 Mansabdars थे जिनके की 5000 जात थी, मतलब इतना ऊंचा रैंक उनका था। और Mansabdars की मिलिट्री रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या होती थी? उनको कुछ घुड़सवार, सावर जिसको कहते थे, कुछ नंबर ऑफ सावर, सम नंबर ऑफ सावर उनको अपने पास रखने पड़ते थे, जिससे कि राजा को जब ज़रूरत हो, कोई दूसरा राज्य उनके ऊपर अटैक करे तो वो राजा की मिलिट्री स्ट्रेंथ को बढ़ा सकें, उसको सिपाही वो भेज सकें। और उन कैवलरी मैन को या उनको हॉर्स मैन को उनको रजिस्टर कराना चाहता पड़ता था और हॉर्सेस को ब्रांडेड करना पड़ता था, उनका भी ब्रांड फिक्स किया जाता था। Mansabdars को जो सैलरीज मिलती थी वो रेवेन्यू असाइनमेंट्स के तौर पर मिलती थी, उनको ज़मीनें नहीं दी जाती थी, जो उनको रेवेन्यू असाइनमेंट्स के तौर पर जागीरें दी जाती थी, लेकिन वो उस जागीर के मालिक नहीं होते थे, उसकी ज़मीन उनको नहीं दी जाती थी, सिर्फ उनको उस जागीर से रेवेन्यू कलेक्ट करने का अधिकार दिया जाता था। मनसबदार उस जागीर में नहीं रहता था, वो कहीं किसी कंट्री, कंट्री के किसी दूसरे पार्ट में वो एडमिनिस्टर कर रहा होगा और उसके सर्वेंट्स जो हैं उस जागीर से रेवेन्यू कलेक्ट करेंगे। तो उसको सिर्फ उस जागीर से रेवेन्यू कलेक्ट करने का अधिकार होता था, ना कि वहाँ पर उसको रहने का या फिर वो जागीर की ज़मीन जो होती थी वो उसके नाम नहीं होती थी। और सबसे बड़ी बात ये थी कि उन जागीरों का असेसमेंट किया जाता था, ये देखने के लिए कि जो मनसबदार की सैलरी है वहाँ से उतना रेवेन्यू कलेक्ट हो जाता है या नहीं हो जाता। मतलब जितना रेवेन्यू कलेक्ट होता है वो उस मनसबदार की सैलरी के बराबर होना चाहिए, कहीं उससे ज़्यादा तो नहीं उसको मिल रहा या कहीं कम तो नहीं मिल रहा, ये बात उसकी ध्यान रखी जाती थी। लेकिन अकबर के राज्य के समय जागीरों की केयरफुली असेसमेंट की जाती थी और ज़्यादातर जो मनसबदार की सैलरी होती थी वो रेवेन्यू वहाँ से उतना ही कलेक्ट होता था और वो मनसबदार ना तो उससे ज़्यादा कलेक्ट करता था ना कम कलेक्ट करता था। लेकिन ऐसा औरंगज़ेब के टाइम में नहीं होता था। औरंगज़ेब के टाइम में जो सम कलेक्ट किया जाता था या जो रेवेन्यू कलेक्ट किया जाता था वो उस मनसबदार की सैलरी से कम होता था। वो इस एक बात ये भी थी कि उस समय औरंगज़ेब के टाइम में बहुत सारे मनसबदार हो गए थे और जागीरों की संख्या कम पड़ने लगी थी। मतलब कि Mansabdars को जागीर मिलने के लिए वेट करना पड़ता था क्योंकि मनसबदार ज़्यादा थे और जागीर कम थी।
तो इसका क्या रिज़ल्ट हुआ कि जागीरदार जब उनको कोई भी जागीर मिलती थी उस समय ज़्यादा से ज़्यादा रेवेन्यू कलेक्ट करने की वो कोशिश करते थे। जब वो किसी जागीर, जब उनके जागीर मिली हुई है मनसबदार को, तो उस समय वो सोचते थे कि जितना ज़्यादा टैक्स, दोबारा पता नहीं कब हमें जागीर मिलेगी, तो अभी हमें जितना भी हम टैक्स यहाँ से कलेक्ट कर सकते हैं, रेवेन्यू कलेक्ट कर सकते हैं, वो कलेक्ट कर लें। जिसकी वजह से पीजेंट्री मतलब फार्मर्स को बहुत ज़्यादा टैक्स देना पड़ता था। तो उस समय औरंगज़ेब के टाइम में जो फार्मर्स थे उन्होंने बहुत ज़्यादा इस बात को सफ़र किया इस बात की वजह से, और औरंगज़ेब इस स्थिति को कंट्रोल नहीं कर पाया अपने आखिरी के दिनों में। नेक्स्ट टॉपिक जो समझते हैं वो है Zabt and Zamindars. मुगल्स की इनकम का सबसे बड़ा सोर्स था टैक्स, जो कि फार्मर्स उनको देते थे, जो उनकी प्रोड्यूस पर वो लोग लेते थे। अकबर के जो रेवेन्यू मिनिस्टर थे टोडरमल, उन्होंने क्या कराया कि एक सर्वे कराया पूरे दस साल का, 1570 से लेकर 1580 तक। किस चीज़ का सर्वे कराया? Of crop yield. Crop yield मतलब कितनी क्रॉप्स पैदा हो रही हैं, दस साल में कितनी क्रॉप्स पैदा हो रही हैं, कौन सी क्रॉप पैदा हो रही है और किस एरिया से क्रॉप पैदा हो रही है, वो सब। और इस बेसिस पे जो डाटा उन्होंने कलेक्ट किया सर्वे करके, उसके बेसिस पे वो टैक्स फिक्स कर देते थे हर क्रॉप के लिए कैश में। और अकबर का जो राज्य था, जितना अकबर का प्रोविंस था, वो each province was divided into revenue circles. एक प्रोविंस को रेवेन्यू सर्कल्स में डिवाइड कर देते थे और उस सर्कल में हर क्रॉप की अलग अलग रेवेन्यू रेट्स हुआ करती थी। मतलब एक सर्कल में रेवेन्यू रेट किसी क्रॉप का कुछ हो सकता है और दूसरे सर्कल में रेवेन्यू रेट उसी क्रॉप का कुछ और हो सकता है। तो ये सिस्टम जो है जब्त कहलाया। हर सर्कल में रेट्स डिफरेंट होते थे डिफरेंट क्रॉप्स के लिए। तो ज़मींदार्स कौन थे? मुगल्स ने उन सब इंटरमीडियरीज को जो उनको किसानों से टैक्स कलेक्ट करके देते थे ज़मींदार कहा। चाहे वो लोकल हेडमैन हो विलेज के, मतलब जो उसका सरपंच होगा किसी भी गांव का, चाहे वो हो, चाहे कोई पावरफुल चीफटेन हो, जो भी उनको फार्मर्स से टैक्स कलेक्ट करके देता था, उन सबको उन्होंने ज़मींदार्स कहा। और उनका क्या फंक्शन था ज़मींदार्स का? To collect taxes from the peasants, peasants से, फार्मर्स से टैक्स कलेक्ट करना और उस टैक्स को सेंट्रल गवर्नमेंट में के रेवेन्यू डिपार्टमेंट को जमा कर देना। मतलब ज़मींदार किसानों से रेवेन्यू कलेक्ट करते थे और उसको मुग़ल रेवेन्यू डिपार्टमेंट में जमा करा देते थे।
ये उन्हीं एरियाज में पॉसिबल था जहाँ पर मुगल्स ज़मीन का सर्वे करवा पाए और उनका अकाउंट्स मेंटेन कर पाए। ये गुजरात और बंगाल में पॉसिबल नहीं था क्योंकि वो बहुत दूर दराज के इलाके थे और वहाँ पर वो सर्वे नहीं करा पाए थे। अबुल फजल ने अपनी बुक अकबरनामा में लिखा है कि Mughal Empire सूबाज में डिवाइड था, डिवाइडेड था। तो सूबेदार कौन थे और सूबा क्या था? तो उसने लिखा है कि Mughal Empire सूबाज में डिवाइड था और सूबे को कौन कर, गवर्न करता था? एक सूबेदार, जिसकी कि वहाँ पर लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना और मिलिट्री फंक्शंस भी, दोनों पॉलिटिकल और मिलिट्री दोनों फंक्शंस वो सूबेदार करता था। लेकिन वहाँ पर सूबे में पीस एंड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए सूबेदार को कुछ ऑफिसर्स असिस्ट करते थे, कुछ ऑफिसर्स होते थे जो उसकी सहायता किया करते थे। जैसे कि दीवान, दीवान कौन होता था? फाइनेंशियल ऑफिसर होता था। बख्शी, बख्शी होता था मिलिट्री पे मास्टर। सदर, सदर की क्या ड्यूटी होती थी? वो रिलीजियस और चैरिटेबल पैट्रोनेज का मिनिस्टर होता था। फौजदार मिलिट्री कमांडर्स होते थे। कोतवाल टाउन पुलिस कमांडर हुआ करते थे। अबुल फजल जो कि अकबर के ही एक फ्रेंड थे, उसने अकबर की हिस्ट्री के बारे में, अकबर के राज्य के बारे में एक हिस्ट्री लिखी है जिसकी बुक का नाम है अकबरनामा और इसकी तीन वॉल्यूम है। पहली वॉल्यूम में उसने अकबर की एंसेस्ट्री के बारे में लिखा है। दूसरी वॉल्यूम में इसने अकबर के राज्य के बारे में जो भी इवेंट्स होते थे उसमें उन सब के बारे में लिखा है। और तीसरी वॉल्यूम में उसने अकबर के एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में, हाउस होल्ड के बारे में, आर्मी के बारे में, रेवेन्यू के बारे में, उसकी एम्पायर की ज्योग्राफी के बारे में, ट्रेडिशन और कल्चर के बारे में, उस समय जो लोग इंडिया में रहते थे उनके बारे में, और statistical details of crops, crop yields, prices and revenue, इन सब के बारे में अबुल फजल ने अपनी बुक अकबरनामा में लिखा है। अकबर के टाइम में कुछ रिलीजियस डेवलपमेंट्स हुए, उनके बारे में जानते हैं। अकबर ने रिलीजियस डिस्कशंस शुरू किए। अकबर को बहुत ही शौक था सब धर्मों के अच्छी अच्छी बातों के बारे में जानने का। तो जब वो फतेहपुर सीकरी में था 1570 में, तब उसने डिस्कशंस स्टार्ट किए विद उलेमाज के साथ डिस्कशन करता था, ब्राह्मण्स के साथ, जेसुइट प्रीस्ट के साथ जो कि रोमन कैथोलिक्स थे, जोरेस्ट्रियंस के साथ। तो ये सारे डिस्कशंस कहाँ होते थे? इबादत खाना में।
और उन डिस्कशंस के दौरान अकबर को ऐसा लगा कि जो लोग कुछ किसी रिचुअल के ऊपर बहुत ज़्यादा जोर देते हैं तो वो क्या है, बायगॉट्स हैं। मतलब उसको ये लगता था कि डॉगमा क्या होता है कि जैसे कोई एक फरमान जारी कर दिया उन्होंने कि भाई ये जो है बात हमने कही है ये बिल्कुल सही है, इसके ऊपर किसी को कोई क्वेश्चन उठाने का सवाल ही नहीं है, मतलब जो हमने कहा है उसको एज इट इज़ एक्सेप्ट किया जाना चाहिए और कोई इस बात को क्वेश्चन ना करे जो हमने स्टेटमेंट दिया है। तो अकबर उनको बायगॉड्स कहता था। बायगॉड्स मतलब कि जिनको दूसरे धर्मों के लिए उनके ऊपर कोई गुंजाइश ही नहीं है, उनमें वो दूसरे धर्मों के लिए उनके पास कोई रिस्पेक्ट नहीं है। तो उसको लगता था कि जब ये इस तरीके के वो स्टेटमेंट्स पास करते हैं तो क्या होता है, सोसाइटी में डिसहारमनी पैदा होती है, सोसाइटी में आपस में लोग एक दूसरे से झगड़ा करते हैं। तो अकबर ने एक नए धर्म की स्थापना की जिसका नाम था सुलह कुल, या जिसको यूनिवर्सल पीस भी कहा गया। ये ऐसा था कि इसको सब कोई एक्सेप्ट कर सकते थे, किसी के ऊपर कोई कंपल्शन नहीं था, हर आदमी इसको जो चाहे मान सकता था। और इस धर्म ने, सुलह कुल ने किस पे फोकस किया, ऑनेस्टी, जस्टिस एंड पीस के ऊपर। और अबुल फजल ने अकबर को, अकबर को हेल्प किया किसमें, एक विज़न बनाने में of governance around this idea. सुलह कुल के आइडिया के ऊपर किस तरीके से वो गवर्नेंस कर सकता है, इसका आइडिया अबुल फजल ने अकबर को दिया। तो ये थी कुछ जानकारी मुग़ल एम्पायर के बारे में। होप आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.